दोस्तों रुष्कार स्वागत है अब सभी का आपी की चैनल उशाकी किरन में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स की स्थांदार इंट्रा स्रीज पिकप ट्रग वी-50 के बारे में और इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम इसकी कीमत, माइलेज, स्पेसिफिकेशन्स और इसके अंदर आपको क्या नए फीटर्स मिलते हैं हर चीज के बारे में डीटेल में इंफॉर्मिशन देंगे तो दोस्तों आप वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर पसंद आता है तो इसको लाइक, शेयर करना ना भूले तो दोस्तों सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ इंट्रा स्रीज एक ऐसा स्मॉल कमर्शल वीकल है टाटा मोटर्स का जो की काफी अच्छा खासा लोड के साथ में आपको बहतरी इन पर्फॉर्मेंस देने का काम करता है बात करें दोस्तों हम नई इंट्रा पिकप V50 के फ्रंट लुकी तो आप देख रहे हैं काफी सांधार आपको इसका फ्रंट फेश्या दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको टाटा का रोगो हैं और यहाँ पर आपको क्रोम फ्रिश दी गई μαissippi एस गारी कर देख करती है में इच आपको फोग één जुरत कलर कॉंबिनेशन के साथ में हमारे पास में इंट्रा सुरीज का ये ट्रक खड़ा हुआ है और हेडलाइट अगर आप देखते हैं तो काफी नए आपको यहाँ पर हेडलेंप देखने के लिए मिलेंगे उपर आपको यहाँ पर टर्न इंडिकेटर वगरा भी दिये ग चाबी ताला लगाने का ओप्सन है आप अपनी केविन को यहाँ से लॉग कर सकते हैं आपकी सेफटी को इनेंस करने के लिए साइड में भी टर्न इंडिकेटर दिये गए हैं दाइवर को उपर चंडे के लिए यहाँ पर आपको फूट पैड वगरा भी दिये हैं तो दोस् से यहाँ पर इंजिन के लिए सुद्धवा मिल पातीर है और यहाँ पर आप देख रहे हैं पीछे की साइड में आपको एक बिंडो भी दिया गया है कार्गो बॉड़ी भी आपको काफी मजबूट यहाँ पर कमपनी के द्वारा प्रवाइड की जा रही है जिसके चारोई कीजी का जो है ऑफिशल पेलोड इन गाडियों के साथ में मिल पाएगा साथी दोस्तों इससे भी ज्यादा आप यहाँ पर माल लेके जा सकते हैं बाकि ऑफिशल पेलोड आपको यहाँ पर 1500 कीजी का इस गाड़ी के साथ में मिलता है का भी लंबा चोड़ा आपको कार्गो सेंसर भी दिये हैं तीन-तीन जिससे की जब आप गाड़ी को रिवर्स करेंगे तो आपको बीप साउंड जनरेट होगा और आपको पता चलेगा कि कहीं कोई पीछे है तो नहीं और सेंटर मांटेड आपको जो है इसका स्पेर वील मिलेगा गाड़ी के अंदर आपको पर 35 लिटर फ्यूल फिल कर सकते हैं और इसको जो है आप चावी लगा करके अपने फ्यूल टेंक को यहां से सेव भी कर सकते हैं तो एक अच्छा खासा एमाउंट में आपको यहाँ पर फ्यूल फिल करने का ऑप्सन टाटा इंट्रा वी फिप्टी के अंदर दिया गया है और 188 यानि की 188 mm का सांदार आपको यहां पर ग्राउंट रियंस प्रवाइट किया गया है गाड़ी के अंदर जिससे कि आप किसी भी तरह के कच्छे पके रास्ते में आसानी से निकल जाते हैं तो टाटा इंट्रा वी फिप्टी के अंदर आपको काफी मजबूत सस्पें गाड़ी के अंदर आपको यहां पर काफी बड़े टायर जो है दिये गया है 215, 75, R15 के आपको यहां पर LT टायर जो है गाड़ी के अंदर प्रवाइट किये गया है अब दोस्तों हम चलते हैं केविन के अंदर और केविन का इंटिरियर भी आपको दिखा देते हैं जहां पर आपको तमाम चारे comfort देखने के लिए मिलेंगे डोर के ऊपर की अगर हम बात करें दोस्तों तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको दोनों ही डोर के ऊपर diver और co driver side में पानी की बाटल रखने के लिए जगह दी गई है Tata की branding है काफी अच्छी trimming है और काफी अच्छा खासा आपको यहाँ पर रूमी के बिन Tata intra V50 के अंदर देखने के लिए मिलता है उपर आपको यहाँ पर sun visor भी दिया गया है जिससे कि आप धूब वगरा में गाड़ी चलाते हैं तो आपको direct sunlight जो है वो आँखों पर नहीं पड़े और walkthrough space मिलेगा जिससे कि आप इस side से चड़ें या उस side से चड़ें दोने side से चड़ करके आप जो है बतलब driver seat पे भी जा सकते हैं और इस side में भी आना चाहें तो आप इस side में भी आसानी से आ सकते हैं comfort के लिए अगर हम देखें दोस्तों तो दो लोगों की बैठने की विवस्ता है लेकिन कभी फुरसत के पलों में हमारे driver भाई आराम भी करना चाहें जो तो वो यहाँ पर आराम से लेट करके अपने कुछ पल बिता सकते हैं अपनी ठकावत को मिटा सकते हैं बीच में भी आपको यहाँ पर पैठ दिया है तो दोनों seat ओ को मिला करके आप यहाँ पर आराम के बितावी सकते हैं तो दोस्तों काफी comfortable आपको ये गाड़ी देखने के लिए मिलती है, walkthrough space को बनाने के लिए company के द्वारा आप देख रहे हैं, यहापर इसका जो gear shift lever है, उसको dashboard का ही एक सब बनाया गया है, यहापर आपको mobile charging का option है, जिसके अंदर आपको USB cable लगाना है और आप अपने phone को easily charge कर स यहाँ पर आप देख रहे हैं, co passenger side से आपको इस तरह से entry लेनी है, और यहाँ पर entry लेने के लिए foot pad बगरा दिया गया है, वही दोस्तों गर हम driver side के entry की बात करें, तो यहाँ पर भी आपको foot pad दिया गया है, जिससे कि आप easily entry ले सकते हैं, और यहाँ पर जब हम इसके door को open क करते हैं, तो दोस्तों पहली बात तो यह है कि body की build quality देखो आप कितनी बजबूत आपको यहाँ पर built quality इन गाडियों के साथ में यहाँ पर दी गई है, और seat काफी अच्छी है जिसको कि आप आगे पीछे move कर सकते हैं, recline भी आप adjust कर सकते हैं, अच्छा back support मिलेगा आपको साथ ही दोस्तों आपको अच्छा खासा high support भी यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, driver side के door के उपर भी यहाँ पर आपको पानी की bottle रखने के लिए जगे दी गई है, यहाँ पर अगर आप music system गाड़ी के अंदर install करते हैं, FM बगरा लगाते हैं, तो उसका speaker लगाने के लिए भी यहाँ पर आपको specific जगे जो है गाड़ी के अंदर provide की गई है, साथ ही दोस्तों गाड़ीों के साथ में आपको यहाँ पर जो है eco mode दिया है, जिससे कि आप बहतर fuel efficiency प्राप्त कर पाते हैं, अगर आपकी गाड़ी खाली चल रही है, या फिर आप load खाली करके आ रहे हैं तो आप अपनी गाड़ी को eco mode प्रेस करके चलाएंगे, तो आपको यहाँ पर कम से कम diesel की खबत के साथ में बहतरीन performance और fuel efficiency देखने के लिए मिल जाती है, दोस्तों गर हम और features की बात करें तो आप देख रहे हैं, काफी सांदार आपको यहाँ पर steering मिल जाता है, यही पर आपको यहाँ पर gear shift advisor जैसी चीज भी मिलती है, जिससे कि आपको पता चलता है कि कितनी speed के साथ में कौन सा gear आपको यहाँ पर turn करना है, यानि कि डालना है, आपको reset करने का mode दिया गया है, यहाँ पर आपका trip है, engine temperature है, fuel gauge है, यहाँ पर आपका time बगरा भी सो होगा, order meter, trip meter, हर तरह की information आपको इसके digital information display के उपर सो होती रहती है, दोस्तों इन गाडियों को अगर आप लेते हैं AC variant के अंदर तो यहाँ पर आपको जो है इसके अंदर blower भी provide किये जाएंगे, साथ ही दोस्तों आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको music system लगाने के लिए space है, उपर भी आपको कुछ space दिया है, जिसके अंदर आप अपना कुछ coin बगरा है, चोटा मटा सामान है, वो रख सकते हैं, इस side मगर आप देखते हैं, तो lockable glow box है, यहाँ पर भी आपको काफी अच्छा खासा space दिया है, और दोस्तों walkthrough space काफी अच्छा है, जिससे के आप इदर से उद 50 जो pickup truck है, उसके अंदर भी देखने के लिए मिलते हैं, यहाँ पर दोस्तों आपको काफी अच्छी light दी है, cabin light, जिसको कि आप night के समय में अपनी cabin को रोसन कंदे की use में ले सकते हैं, चाती दोस्तों आपका यह जो parking brake lever है, यह भी इस तरह की position किया गया है, जिससे कि आप parking brake लगा सकते हैं, और यहाँ पर आपको सोने के लिए भी अच्छी खाची जगह मिल जाएगी, अगर आपको भी आराम करना चाहें तो, तो 5-speed manual transmission के साथ में आपको यहाँ पर fully synchronized gearbox दिया गया है, data intra V50 के अंदर, जो की cable type के mechanism के साथ में आता है, जिससे कि आपको यहाँ पर gear shift करना काफी soft होता है, यानि कि आपको कोई थखाबट नहीं होती है, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ, Tata intra V50 के बारे में इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको काफी अत्तक, तमाम सारी जानकारी दे दी हैं, अब बात करते हैं, दोस्तों हम गाड़ी की technical specifications के बारे मे गाड़ी के अंदर आपको यहां पर चार चलेंडर का BS6 एंजिन दिया गया है, जिससे अगर हम पावर की बात करते हैं, तो 79 HP की पावर मिलेगी, और 220 NM का आपको सांदार, टॉर्क इस गाड़ी के साथ में मिल पाएगा, 15 तक का mileage company का कहना है कि इतना mileage आपको मिलेगा, बा बग 9,80,000 रुपे के आसपास की कीमतों में आप इसको फिलाल परचेज कर सकते हैं, 10,000 रुपे के आसपास का आपको सांदार डिसकाउंट भी इन गाड़ीयों के साथ में मिल पाएगा, 35 प्रतिसत की चलाव, चलने की चमता के साथ में आने वाली Tata Intra V50 का अगर आपको व वोटर्स के वीकल्स जो है देखने के लिए मिल जाएंगे, खरीनने के लिए मिल जाएंगे, तो आज के लिए इतना फिर मिलेंगे किसी अन्य वीडियो के अंदर तब तक के लिए जै हिन जै भारत